नमस्कार एश्टेवी न्यूज में आपका स्वागत सबसे पहले नजर डालेंगे आज की सुर्ख्यों पार भाजपा परदेश अध्यक्ष पर अहम की लड़ाई गजंदर सिंग शेखावत के नाम पर अड़ा केंद्री नेत्रत वसंदरा राजे नहीं चाहती शेखावत बने परदेश अध्यक कॉंग्रेस ने करनाटक चुनावी घोषणा पत्र की अजारी मोधी सरकार पर लगाए भरश्चाचार क्या रोप चुनावी घोषणा पत्र में चात्रों को लेप्टोप मुख्त सहीत अने कोई योजणाओं की कुई घोषणा पैट्रोल डीजल के बढ़ते दामों पर विरोध परदशन जैपूर में कॉंग्रेसी उतरे सडकों पर बैल गाड़ी और उट गाड़ी पर निकाला जुलोस और आसाराम की जमानत की हुई तैयारी सल्मान के वकील लगाएंगे जमानत याची का सोमवार को शिल्पी की जमानत याची का होगी दाखिल और अब समचार विस्तार से राजसान में भाजपा के लिए परदेशा अध्यक्ष की घोशना करना किसी सिर्दर्द से कम नहीं भाजपा के पूर परदेशा अध्यक्ष अशोक परनामी को अध्यक्ष पस्ते स्तीफा दिये उए लगबग दो सप्ताब बीच चुके हैं उसके बाद केंद्रे नित्रत ने परदेशा अध्यक्ष के लिए जोधपूर सांसद और केंद्रे कष्षी राज्यक्ष अमित शेकावत का नाम लगबग तैक कर दिया था लेकिन मुख्यम मंत्री राजे शायद इस नाम से सहमत नजर नहीं आ रही इसी संदर में राजे ने गुरुवार को राष्ट्य अध्यक्ष अमित शाहा से मुलकात की और परदेश अध्यक्ष जाती गत समी करणों के अधार्थ पर बनाए जाने की बात कही लेकिन भाजपा का केंद्रे नित्रत गजेंदर सिंग के पक्ष में नजर आ रहा है मिली करारी हार के बाद परदेश अध्यक्ष से लेकर मुख्य मंतरी का चेहरा बदले जाने के कयास लगाए जा रहे थे इसमें करीब दो सब्ता पहले परदेश अध्यक्ष अशुक परणामी ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा तो दे दिया या यू कहें कि ले लिया गया लेकिन नए परदेश अध्यक्ष के लिए मुख्य मंतरी खेमा लाम बंद हो चुका है स्वय मुख्य मंतरी ने भी केंद्रिय नेतरित द्वारा अध्यक्ष पद के लिए सुझाए गए नाम गजेंदर सिंग शेखावत पर सेहमती नहीं दी इस सिलसले में पिछले दिनों राजस्तान के कई मंतरी जिसमें यूनुस कान, भेम सिंग, भडाना, काली चरण, सर्राव सहीतने को मंतरी और विधायक राजे के समर्थन में पहुँचे और परदेश अध्यक्ष जातिकस समी करण के अधार पर बनाने की बात कही लेकिन शायद बात बनती ना देख स्वेम मुख्य मंतरी ने गुरुवार को अमित शाह से मुलाकात की उस पर भी कोई निश्कर्श नहीं निकल पाया वहीं राज्यसाबा सांसर नरैन पंसारी का नाम भी परदेश अध्यक्ष के लिए लिया जाने लगा है फिलाल करना ठक चुनाओ तक मामला अटक गया है दिली में रास्तन के कई मंतरी और विधाय को ने डेरा डाला हुआ है ऐसे में केंद्रे ने तिरत द्वारा परदेश अध्यक्ष के लिए किर्शी राज्य मंतरी का नाम लगबग फाइनल किया जा चुका है लेकिन वसुंद्रा खेमा जाती गताधार पर अध्यक्ष बनाये जाने की वकालत कर रहा है जबकि कारण सिर्फ ये ही है कि गजंदर सिंग राजे के विरोधी माने जाते हैं और राजे किसी भी सूरत में नहीं चाहती कि शेखावत अध्यक्ष मने ऐसे में इसका खामया जा परदेश में भाजापा को चुनाओं में उठाना पड़ सकता है करनाटक विधनसब चुनाओं के लिए कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने शुक्रवार को पार्टी का घोशना पत्र जारी कर दिया मैंगलूरू में घोशना पत्र जारी करते हुए राहूल गांधी ने कहा कि यह घोशना पत्र लोगों से पूछ कर बनाया गया है राहूल ने कहा कि हमने करनाटक के हर जिले में जाकर लोगों की राय ली हम घोशना पत्र में किये गए एक-एक वादे को पूरा करेंगे की बात नहीं कह रहे बलकि लोगों के मन की बात के मुताबिक काम कर रहे हैं। मुफ्स शिक्षा साथी हर साथ 15 से 20 लाग युगां को नोकरी दिये जाने का वादा किया गया है। वहीं कॉंग्रे सद्यक्ष पिछले कुछ महिनों में करनाटका छे बार दोरा कर चुके हैं। तुछ गिए गश्टाबिक के लुगों का वादाका कर रहे हैं। वहीं को लुगों करनाटका रहे हैं। ऐस्था प्रविविवाद ओंग्रे सेवीस है। the Prime Minister likes to tell people his man ki baat this manifesto contains the man ki baat of the Karnataka people and my commitment to you and Sidh Ramayaji, Khargeji and all our leaders on the stage commitment to you is that like the last time what we are saying in this manifesto is going to be done in our last manifesto almost 95% of things that we said have been done and the reason is the reason is that we believe in the philosophy of Karnataka we believe in the philosophy of who said nudidante nade Karnataka Car समेट कॉंग्रेस के ब्लॉक, अध्यक्स और अन्य पदादिकारी शामिल कुई कारकम सहोजक सुरेश मिश्रा ने बताये कि दुनिया भर में क्रूड ओयल की कीमते कम हो रही है जबकि अपने देश में लगतार कीमते बढ़ रही है भाजापा की केंदर सरकार में महँगाई हमेशा बढ़ी है सरकार लगतार पैट्रोल डीजल के दाम बढ़ाये जा रही है ऐसे में देश का नागरिक परिशान हो चुका है पैट्रोल वेट डीजल का दाम बढ़ने से लोग गाडी नहीं चला पा रहे है नोबत ये है कि गाड़ियों को उंट गाड़ी और घोड़ा गाड़ी से खीच कर चलवानी पड़ेगी जिला धिश परताप सिंग खाचरियावास ने भी मुझूदा केंदर और भाजापा सरकार पर जम कर हला बोला जोत्पुर में उम्र कैज की सजा मिलने के बाद सलाकों के पीछे कैद आसाराम को जेल से बाहर निकालने के लिए उनके समर्थ को ने एक नया प्लान तयार कर लिया है आसाराम समर्थकों ने वकीलों के साथ मिलकर बापू को बाहर निकालने के लिए सबी कानूनी दाओ पेच लगाने शुरू कर दी है सूतरों की मानने तो आसाराम के एक समर्थक्त के अनुसार उन्होंने बापू की जमानत का प्लान बनाया है जिसके तैस सबसे पहले वे हाई कोड में शिल्पी की याचिका लगाएंगे इसके लिए सल्मान खान के वकील रहे महिश बोड़ा को ये है जम्मेदारी सूपी गई है शिल्पी के पिता मेंदर कुमार इसी याचिका के सिल्स्रे में जोद्पूर पहुंच चुके हैं और उन्होंने सीनियर वकील महिश बोड़ा से मुलकात भी की शुक्रवार को वकालत नमा साइन करने की कारेवाही पूरी किये जाने की संभाव ना है सल्मान खान का केस लड़ने वाले महिश बोड़ा अब सूम्प वार को शिल्पी की याचिका हाई कोर्ट में दायर करेंगे ना बालिक सी योन शोशड के दोशी पाये जाने पर बुद्वार को आसाराम को सुराई गई उम्र कैद की सजा के खिलाफ गुरुवार को उनके वकील रास्तान हाई कोर्ट नहीं पहुँचे उमीद लगाई जा रही थी कि आसाराम की और से कोर्ट में अपील पेश की जाएगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ अपील के लिए आसाराम के वकीलों को अभी एक दो दिन का समय और लग सकता है गुर्ट लभे की लाखों समर्टों को भक्तों से घिरा रहने वाला और संत कहलाने वाला आसाराम अब जोदपूर सेंटरल जेल का कैदी नमबर 139 है वे जेल के वार नमबर 2 के बैरक नमबर 1 में रहेगा उसके साहत पहले रसोया परकाश रहता था अब उसका सेवादार शरत होगा शरत का कैदी नमबर 139 है वे वार नमबर 2 के बैरक नमबर 2 में रहेगा दोनों कैदी एक ही परिसर में रहेंगे शिल्पी को सेंटरल जेल परिसर में ही महिला जेल में भेजा गया है बांधी कोई जेले के बसवताने इलाके में कोलाना इस्तित जेल से शुकरवार को दो कैदी दिवार फान कर भाग निकले घटना का पता चलने पर जेल महकमे में हड कम मच गया सूचना मिलने पर पुलिस मोके पर पहुँची आनन फानन में टीमें घटित कर दोनों बदमाशों की तलाश शुरू कर दी गई लेकिन दोपैर तक पता नहीं चल पाया लूट पार्ट के मुकदमे में जेल में बंद थे ये दोनों कैदी जानकारी के अनुसार जेल से भागने वाले बंदी शाद और साबिर है पिछले साल नॉवंबर में बस्वा इलाके में बिजली निगम आफिस में लूट पार्ट के मामले में पुलिस नहीं ने गिरिफतार किया था तब से दोनों कोलाना गाओं इस्थित उप कारग्रा में बंद थे शुकरवार सुबेक करीब पूने 6 बजे जेल में बंदियों को चाय नाश्ता दिया गया तब तक दोनों बंदी इशाद और साबिर वहां मुझूद थे इसके बाद वे दोनों जेल से भाग निकले जेल में बंद चल रहे दोनों कैदियों ने अपने 3-4 कंबलों को फाड कर काफी लंबी रसी बनाई इसके सहरे वे जेल की करीब 25 विट लंबी दिवार फांद कर भागने में काम्यब रहे अब जेल अधिक्षक की रिपोर्ट पर बस्वा थाना पुलिस ने मामले की परताल शुरू कर दी है बताया जा रहा है कि जेल की बाहरी सुरक्षा में तैनाथ आरेसी का एक जवान अपने क्वार्टर की तरफ जा रहा था तब उसने जेल की बाहरी दिवार की तरफ कंबल की रसी लटकते हुए देखा संदेख होने पर आरेसी जवान ने जेल परबंदन को सूचना दी जेल अधिकारियों ने वहां मुझूद बंदियों की गिंती करवाई तब इशाद और साबिर गायब नजराए इसके बाद जेल महकमे में हर कम मच गया ततकाल बस्वा पुलिस और उस्चाद धिकारियों को सूचना दी गई अपने नाबालिक बच्चों को गाड़ी सोपना अब पेरेंट्स को काफी महंगा पड़ गया है नाबालिक बच्चों को गाड़ी चलाने के लिए देने के आरोप में हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस ने 26 पेरेंट्स को अरेश्ट किया है हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस ने यह कदम नाबालिकों को सडग पर ड्राइविंग से रोकने के लिए उठाया है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक मार्च अप्रेल महा में 26 ऐसे पेरेंट्स को अरेश्ट किया गया है जिनके 18 साल से कम उम्र के बच्चे सडक पर ड्राइविंग करते हुए पाए गए एक निउज एजेंसी की मताबिक हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस के जॉइन कमिशनर अनिल कुमार ने बताए कि मार्च महीने में कोड़ द्वारा 20 पेरेंट्स को जेल भीजा गया था हैदराबाद पुलिस इन दिनों पेरेंट्स और बच्चों के लिए काउंसिलिंग सेशन आजित कराने से लेकर F.I.R. दर्ज करा रही है ताकि ट्रैफिक नियमों को लेकर जागरुकता बनी रहे फरवरी महीने में भी ऐसे ही 1089 मामलों में 45 पेरेंट्स को जेल भीजा गया था साथ ही हर अभिभावक पर 500 रूपए का जुर्माना लगाए गया था इस सक्त करेवाई के पिछे वज़े नाबालिकों के एक्सिडेंट मामले में लगातार हो रही बड़ोतरी है इसकी एक वज़े शराप पेकर गाड़ी चलाना भी है साल 2017 में ट्रैफिक पुलिस की दुरगटना के 130 ऐसे मामले मिले थे जिसमें नाबालिक गाड़ी चला रहे थे वहाड़ी के अधे इसकाषब लोगल करे दाबालिकों के अर। सुल nihज GIS एकषिंट में इसकी परके बखरएवाशना है आप और ब करें रहे प्रके प्रिदमीट। क्याँ भसीन प्रबरे छोहें शर्ज़ें फजह मстваगवा प्रिक पेस्यस के गाउज़ीं अन्र बार्वंड चौर्ट जो लोग वार्व हुड्य बार्प प्रेव रहुट को बस्ते हैं, लोग दो फ्रॉड जोड बार्वन झाल सोजिए वांड पॉड दोड बार्वार्र कोई रहांस। परशुरम कलम मंदिर समीती की ओर से कचहरी रोड इससे सांदीपन उचमाध्य में की विध्याले में आज शाम साड़े पांच बजे प्रधान आयकर आयोग बीके तिवारी का नागरी का भिननन किया गया संस्ता अध्यक्ष राधा मोहन शर्मा ने बताया कि समारों में राश्वक्ति की कविताओं का पाठ भी किया गया परशुरम कलम मंदिर समीती दौरस सांदीपन इस्कूल में परधान आयकर आयोग बीके तिवारी का समान समारों किया गया इस दुरान करकम के अध्यक्ष्टा सन्राइज यूनिवर्सिटी के चांसलर दॉक्र वी के अगरवालने की संस्था अध्यक्ष राधमोहन और सांधीपन संस्था परधान पंडित रामोता शर्मा ने आयकर आयुक का माला पेहा कर स्वागत किया वहीं इस मौके पर पंड्याबी वेलफियर सोसाइटी अध्यक दिवान चंसेतिया पुशारती समाज अध्यक राकेश रोडा समाज सेविया शोक तनेजा और मदनलाल शर्मा ने आयुक को गुलावी पगड़ी बांद कर समान किया इस दोरान ब्रहमर समाज की विभिन संस्थाओं ने अलकम माला पेना कर स्वागत किया करकर में देश भक्ती से ओत प्रोड कावे पाठ भी किये गए वहीं करकर में महेश, खेड़ापती, सत्ते नरान शर्मा, आयटी ओ बिशन, गालराद, दीपक बंडी, राम जिस चोदरी से काफी संक्या मिलो उपस्तित रहे भाजपा परदेश अध्यक्ष पर अहम की लड़ाई गजंदर सिंग शेखावत के नाम पर अड़ा केंदरीय नेत्रत, वसंदरा राजे नहीं चाहती शेखावत बने परदेश अध्यक कॉंग्रेस ने करनाटक चुनावी घोषणा पत्र की अजारी मोधी सरकार पर लगाए भरश्चाचार क्या रोप, चुनावी घोषणा पत्र में चात्रों को लैप्टोप मुफ्त सहीत अने कोई योजणाओं की पुई घोषणा पैट्रोल डीजल के बढ़ते दामों पर विरोध परदशन जैपूर में कॉंग्रेसी उतरे सडकों पर बैल गाड़ी और उट गाड़ी पर निकाला जुलूस और आसराम की जमानत की हुई तैयारी सल्मान के वकी लगाएंगे जमानत याची का सोमवार को शिल्पी की जमानत याची का होगी दाखिल झाल